नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। 2019 का लोकसभा चुनाव आने वाला है, कुछ समय बाद लोकसभा के चुनाव हैं और सभी पार्टियां एक तरह से कहें कि BJP को हराने के लिए एक मंच पे खड़ी हुई हैं। विपक्ष पूरा एकजुट हो गया है कि मोदी को हराने के लिए, BJP को हराने के लिए। और Mamata Banerjee, बंगाल की बात करें तो Mamata Banerjee बंगाल की एक बड़ी पार्टी हैं और बड़ा अहम रोल अदा करती हैं केंद्र की सरकार में भी Mamata Banerjee. और Mamata Banerjee हमेशा से शुरू से ही BJP को लेके आक्रामक रही हैं और उनके ऊपर हमले करते रही हैं। विपक्ष के मंच पे जब एक साथ वो खड़ी हुई तभी वो BJP पे आक्रामक रही। भले ही Mamata Banerjee का विपक्ष के साथ बहुत गहरा रिश्ता ना हो, वो थर्ड फ्रंट के लिए कोशिश में लगी हुई हों, लेकिन BJP पे हमेशा से वो हमलावर रही हैं। उन्होंने BJP पे हमला बोला और BJP पे हमला बोलते हुए कहा है कि BJP आतंकवादियों की पार्टी है और वो आतंकवाद फैला रही है। साथ में Mamata Banerjee ने कहा कि वो मुस्लिम को छोड़ के हिंदुओं को भी आपस में लड़वा रही है और उसके साथ ही जो मुस्लिम समुदाय हैं और ईसाई समुदाय है और सिख समुदाय है, उनको भी वो नापसंद कर रही है, उनके भी खात्मे की तैयारी कर रही है। BJP एक बहुत ही बड़ी आतंकवादी पार्टी है, ये कहा है Mamata Banerjee ने। हालांकि Mamata Banerjee शुरू से ही आक्रामक रही हैं BJP पे। पूरा मामला अगर हम आपको देखें तो थोड़ा पीछे ले जाने की कोशिश करें तो बंगाल में कुछ समय पहले जो मई के चुनाव के टाइम में जो BJP के ऊपर कार्यकर्ता थे उनके ऊपर जो हमले हुए थे, उसके बाद BJP कहीं ना कहीं तृणमूल कांग्रेस को घेरती हुई नजर आई। फिर यहाँ पे दिल्ली में जो तृणमूल कांग्रेस का ऑफिस है, BJP नेताओं ने उसका घेराव किया, उसके बाद तमाम बातें निकली। लेकिन Mamata Banerjee यानी तृणमूल कांग्रेस और BJP का के बीच में जो हमेशा से तलवार खींची रहती है और एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप का दौर जो है वो चलता रहता है, जिसके बीच में Mamata Banerjee ने अब BJP को आतंकवादी पार्टी कह दिया है। इस पूरे प्रकरण पे अभी BJP की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है, लेकिन देखने वाली बात होगी कि इस पे BJP अपनी प्रतिक्रिया क्या देती है। देश और दुनिया की ऐसी तमाम और बड़ी खबरें हम फेसबुक और यूट्यूब के जरिए आप तक पहुंचाते रहते हैं। हमारा video अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।